आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है समुद्री मत्स्यकी तथा अंतःस्थलीय मत्स्यकी में अंतर स्पष्ट करें। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। ठीक है, तो जो समुद्री मत्स्यकी होती है, समुद्री मत्स्यकी होती है वह क्या होती है? समुद्री मत्स्यकी समुद्र और समुद्र और महासागरों से महासागरों से जो मछली प्राप्त करना, समुद्र और महासागरों से मछली से मछली प्राप्त करना क्या कहलाता है? समुद्र मत्स्यकी। ठीक है, यानी कि जो बड़े-बड़े समुद्र होते हैं, महासागर होते हैं, वहां से जो मछलियों को प्राप्त करते हैं उससे संबंधित है समुद्र मत्स्यकी। ठीक है, और जो अंतःस्थलीय मत्स्यकी है, क्या है? जो अंतःस्थलीय जो मत्स्यकी है, क्या है? जो अंतःस्थलीय मत्स्यकी है वह किससे संबंधित है? वह जो ताजे जल स्रोत होते हैं, ताजा जल स्रोत जैसे कि नदी हो गई, तालाब हो गए, पोखर हो गए, इन सभी में से जो मछलियों को पकड़ा जाता है, इन सभी से जब मछली को पकड़ा जाता है तब क्या कहा जाता है? अंतःस्थलीय मत्स्यकी। ठीक है, तो यह था इनमें अंतर कि एक को समुद्र से पकड़ा जाता है और एक को जो ताजे जल स्रोत होते हैं, नदी, तालाब, पोखर आदि से पकड़ा जाता है। ठीक है, तो यह था हमारे प्रश्न का उत्तर। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।